हेलो दोस्तों सिपनाज का एक और अंसीन मोमेंट लेकर आगी हूँ मैं आप के लिए यहाँ पर शेहनाज मेकप कर रही होती हैं और सिधार्थ हाकर बैठ जाते हैं और सेना को जिस तरह से वो छिड़ते रहते हैं तो वो शेहनाज से कहते हैं कि लोग मेकप करके खुबसूरत लगते हैं और तू बजसूरत लगती है तो शेहनाज कहती हैं कसम तो सिधार्थ कहते हैं हाँ कसम से तो शेहनाज कहती हैं तेरे सर की कसम तो सिधार्थ कहते हैं तेरी कसम तो शेहनाज कहती हैं तू अपनी कसम क्यों नहीं खा रहा तो सिधार्थ कहते हैं मैं कसम नहीं खाता हूँ क्योंकि मैं उस पर विलीब नहीं करता हूँ फिर वो डायलाग मारते हैं और कहते हैं जो कसम खाते हैं वो जूटे होते हैं और बरतन वो जूटे होते हैं तो फिर सिधार्थ कहते हैं उसके बाद सिधार्थ कहते हैं तू मेकप के बीना ज्यादा अच्छी लगती है मेकप मत किया कर तो यहां सहनाज कहते हैं I think I look better in makeup because of my face cut तो सिधार्थ कहते हैं I can give you cut on your face तो सिधार्थ कहते हैं I can also give तो सिधार्थ आगे बाद change करने के लिए कहते हैं Give me a knife फिर यह सहनाज के पास कोई चीज रखी होती है वो सिधार्थ उठा लेते हैं और कहते हैं यह क्या है यह बिग बॉस की आख है क्या तो सिधार्थ कहते हैं यहां बिग बॉस से मेरा अलग connection है मेरे boyfriend रह चुके हैं पहले तो सिधार्थ कहते हैं अच्छा तभी जब तू नॉमिनेट हुई थी तो तू बाहर नहीं निकली फिर यहां सिधार्थ सिधार्थ से पूछते हैं कि तुने makeup कहां से सीखा तो सिधार्थ कहते हैं मेक अर्टिस्ट से तो सिधार्थ कहते हैं कितना टाइम लगा तो सिधार्थ कहते हैं देखती रहती थी तो सिधार्थ कहते हैं फिर देखते देखते प्यार हो गया तो शेहनाज कहती है तेरा सर तो फिर सिधार तुने चिढ़ाने के लिए कहते हैं उसके बाद हाथ, मुह, पैर सब तो यहाँ पर सिधार शेहनाज की यही सब बंस्ती चल रही होती है तो दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि ऐसे ही सिधनाज के मॉमेंट्स लेकर आती रहूँगी मैं आपके लिए